घैलो जई, हैलो हैलो है तो पीचे हमने एक रेस्टरॉण खोला है दुबाई में उसका नाम है कश्कन कश्मीर 2 कन्या कुमारी और हर रेस्टरॉण जब आब खोलते हैं, मेन्यू बनाते हैं तो कुछ डिशिज आप डाल देते हैं यह दिश तो चलनी चलनी है, डाल देते हैं, वहाँ पर हमने ऐसी एक डिश डाली, तरी वाला कुक्कड, तरी वाला चिकन, साब वो मतलब फिल इन द ब्लैंक्स छोड़के वो डिश जो है सबको पीछे चोड़के आगे निकल गई, मतलब आज की रेट में जो जा रहा है, एक तो डाल कशकन और एक तरी वाला कुक्कड सबसे पहले ओर्डर कर रहा है, तो मैंने का अगर इतनी अच्छी डिश है तो आप डिजर्व तो करते हैं उसकी रस्पी, है ना? क्योंकि कशकन से भी पहले से आप, हैं के नहीं? तो नवशकार, मैं हूँ कशकन बरा, sorry, नवशकार, मैं हूँ रेनवीर बरार और बनाते हैं तरी वाला कुक्कड यानि की तरी वाला चिकन, एक दम फर्स्ट क्लास कैंट खुलिंग एंड एक्शन यह रेस्पी भी अगर लंबी खिच गई फिर मेरी कोई गलती नहीं है आप एडिटर्स को बोल सकते हैं के भाई लोग क्या कर रहे हो तुम लोग यार चिकन को कर लिया, चॉप ठीक है ना? चिकन को बारीक बारीक चॉप कर लिया प्याज को बारीक बारीक चॉप कर लिया 900 ग्राम प्याज है, 900 ग्राम प्याज में 900 ग्राम चिकन है, 900 ग्राम चिकन में तीन मीडियम प्याज ठीक है? 900 ग्राम चिकन तीन मीडियम प्याज अभी एक लेटेस्ट और बहुत प्यार से सजेशन आया है कि रनवीर, टेबल फैन रखो, टेबल फैन अगर साइडवेज चलेगा, तो तुमारी आखों में आसू नहीं आएंगे, लेकिन अगर टेबल फैन साइडवेज चलेगा तो माइक में आवाज आईगी, वो ज्यादा टमाटर वो भी चॉप, वो भी रफली-रफली अभी अदरक और मिर्ची वो भी चॉप, रफली-रफली मारनेशन के रिए चिकन है कितना था? 900 ग्राम अब इसमें डाल देंगे सारा मावला मसाला, हल्दी देखे मिछ ठोक है, धनिया पाउडर, नमक ये भी ठोक के नहीं, नमक हो जाएगा तेद और आप कहेंगे रनवीर आपने बता है नहीं, धनिया ठोक के नमक रोक के कसूरी मेथी और दो लेडल दही आप इसको बगेर दही के भी बना सकते हैं, अगर आप बगेर दही के बना रहे हैं, तो फिर आप दही को टॉमेटो प्यूरे से रिप्लेस कर देज़ाए एक बड़ा लेडल टोमेटो प्यूरे फ्रेश यहां केंट जो आपको डालना है आप वो डाल सकते हैं मुझे अभी अभी यह बताया गया कि मैंने दही वाला कुकड भी नहीं बताया यह तो डबल नाइन साफ ही हो रही थी ना, एक तरी वाला कुकर नहीं बता एक दही वाला कुकर नहीं बता है, तो अगड़ी रेस्पी दही वाला कुकर अब करनी है भुनाई और जब चिकन भुन रहा होगा तब बनाना एक स्पेशल मसाला मैं हमेशा ऐसे ही अटका लेता हूँ, स्पेशल मसाला बोल के ही अटका लेता हूँ ना, यही तो अपना स्टाइल है और जब स्पेशल बोल दो लोगों के कान खड़ जाते हैं के स्पेशल है भाई, रुको ये रन्वी स्पेशल है और वैसे भी स्पेशल है एक्चली स्पेशल है कशकन स्पेशल चिकन मसाला देखे एक चीज़ में आपको बताना चाहता हूँ कि पंजाबी में तरी यहां माहराश्टर में तरी उसका मतलब होता है कि धेर सारा रोगन जब तक उपर ना है तो डिश बनी नहीं है इसे तेल में कुझे उसी नहीं जीरा बे लीफ क्या आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में जादातर बे लीफ की जगापर सिनिमन लीफ का इस्तमाल होता है यानि कि दालचीनी के पत्ते को हम बे लीफ बोलके जादतर बेचते हैं क्योंकि बे लीफ हर जगा नहीं उपती है अद्रक लस्टन हरीमिश को देखे हैं मैंने बिल्कुल धीमी आज पे पकाया है बिकोज जो तर्री है ना तर्री उसके अंदर फ्लेवर आना चाहिए तेल में अगर फ्लेवर आ गया उसके बाद सारे काम असान हो जाएंगे और उसके लिए एकदम से खौलते खौलते तेल में चीज़े नहीं डालनी है अध्रक लसन का पेस्ट नहीं डालना है पंजाबी खाना बनाते हैं तो पेस्ट नहीं यूज करते हैं पेस्ट जो पंजाबी खाने में पड़ता है वो जात ज्यादा कुंडे को उठने वाला पड़ता है मतलब हमाम दस्ते में जो पेस्ट बन गया वही पेस्ट पेस्ट है बाकी पंजाबी खाने में मिक्सी वाला पेस्ट कहीं नहीं पड़ता अब यह जी चौप धनिये की डंडी रनवीर का खाना हो चाहे रेस्टरॉंड का हो चाहे यूट्यूब का हो उसमें जब तक चौप धनिये की डंडी नहीं जाएगे तो टेस्ट कैसे आगा बताईए धनिये से हमारी दोस्ती में पूरी इमानदारी है चाहे हम यूट्यूब में खाना बना रहें चाहे रेस्टरॉंड में खाना बना रहें ठीक है ना जल्दी हो रही है तो दस तक गिनलो उल्टा दस, नो, आठ, साथ, छे, पाँच, चार, थीन, दो, एक अब इसमें थोड़ा धनिया मिर्ची और तो यह गया धनिया और यह गई थोड़ी मिर्ची अब आपने एक बार मसाला मिक्स कर दिया ना तो चिकन को ज्यादा मत चलाईये मेन क्या है प्याज वाला मसाला और दही वाला मसाला मिक्स होने चाहिए हैं जब दही भून गया है ना चिकन का मतलब मामला रेडी है अब डालेंगे पानी पानी अगर आपको नहीं डालना है आप चिकन स्टॉक भी डाल सकते हैं अब कुछ पानी जो है चिकन भी छोड़ेगा तो एकदम से पानी जादा नहीं डालना है बाकिया भी भुनाई होती रहेगी तब तक मैंने आपको बहला था ना कि एक ड्राई मसाला बनाना है स्पेशल ये पांच चीजें काली मिर्च धनिया लॉंग इलाइची छोटी और इलाइची बड़ी चीजे पांचे जादाध कर देशल तैंक यू वेरी मच बहुत बहुत शुक्रिया और बड़ा अच्सा पीस हैं आप जब चिकन सतर से 80% पक जाए तब उसके अंदर डालने जी बाकी का मसाला काली मिर्च इसमें मेन है क्योंके तरी वाले कुकड में रंग जो है वो लाल मिर्च और काली मिर्च के मिक्शर से आत जो होता है कि मसाला गांठे नहीं बनाता मसाले में पानी के साथ लगते ही लंप्स बन जाएंगे लेकिन नमक जो है वो पानी खीच लेता है इसलिए मसाले को लंप्स नहीं बनाने देता कि देखिए करी दिखाता हूँ मैं आपको इतनी ग्रेवी तो होनी चाहिए तरीवाला चिकन जो है अब तरीवाला चिकन तरीवाला कुककड अब तरीवाला कुककड बन गया है बचा है सरिफ धनिया So, मोटा मोटी इसमें क्या important है? देखें, मोटा मोटी इसमें ये important है कि इस recipe में धक्केशाई नहीं करनी धक्केशाई मतलब gas की आप देखिए, मैंने कभी भी speed नहीं बढ़ाई धीरे धीरे भुनाई करिये इसमें gas तेज करके कि अगर तारी खाहिए रहेगी तो तर्री का फ्लेवर कभी भी जिकन में नहीं आएगा क्योंकि जब गैस तेज रहेगी तो आपकी ग्रेवी अधि कलावडी हो जाएगी और ग्रेवी कलावडी ओजाएगी तो फ्लेवर्स कलावडी हो जाएग Henri अगर आप चाहते हैं कि ग्रेवी क्लियर रहे, उसके फ्लेवर्स क्लीन रहे, तो मीडियूम या स्लो गैस उस पर पकाएं, वो बहुत जरूरी है, लास मैंने धनिया डाला है, वो तो डालना ही था, but other than that, आप इसको बगेर गार्लिक के बना सकते हैं, definitely, लेकिन अदरक, हरी मि और प्यास का कॉंबिनेशन इसमें बहुत मेन है, बाकि अगर आपको टेस्ट करनी है, तो दुबाइ के DFC मॉल में कशकन करके रेस्टराण कोला है, हमने कशमीर टू कन्या कुमारी, वहाँ जाईए और प्लीज ट्राइ करिए, हमारा तरी वाला गुकड, कर दो करू कि अगर प्लीज टेस्टराब टेस्टराइा? प्रशेट में देखेंगे जाएंगे वार्मूला बहुत इंपर है इस रेसिपी में गयास को धीमा रखेंगे और कॉंप्लिकेशन को दूर रखेंगे सिंपल सी रेस्पी है और इसकी सिंप्लिसिटी ही इसकी ब्यूटी है फिर बार खाव नो समझ में आता है कि क्यूं चलती है क्योंकि एक बेसिक घर जैसे चिकन करी जो है ना सही वक्त पर उसका कोई मकाबला देगे काटी है गुड़ जाब रनवी तो जित्तरी वाला कुक्कड भी खतम हो गया अग्लिसो में अबसे फिर मुला काटी तो प्ते करें में अगाड़ जिए नौसिखा करें यह भी तो जिए। झाल झाल